Welcome student, welcome back. और जो लेटेस्ट अपडेट ये है कि जामिया ने अ, चार पांच कोर्सेज की SECOND LIST, SECOND LIST मतलब first list of selected candidate from waiting list. Waiting list से जो पहली लिस्ट आई है जिसको हम SECOND LIST कह रहे हैं वो आ गई है M sixty eight M T T M P G T T M की। Then उसके बाद M H R M, M S W और M fifty six M B executive. साथ में एक और लिस्ट आई है जिसमें कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की लिस्ट दी है जो कि एम बी ए में सेलेक्ट हुए। तो ये सब अभी हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले M sixty eight, M T T M and P G T T M. तो इनको जो डेट दी है सिक्सटीन टू एटीन अगस्त है। Office of the head, department of tourism and hospitality management. Documents जो चाहिए हैं वो admit card, registration, two recent side passport size photograph, proof of qualifying examination यानी ग्रेजुएशन जो आपने किया उसकी marksheet, proof of age, high school और इसके सर्टिफिकेट, परमानेंट एड्रेस के लिए voter ID, passport, DL, Aadhaar में से कोई एक, और कोई कैटेगरी है तो उसका। साथ में अगर आपको कोई गैप है तो उसका पीरियड बनाना है। एक रैगिंग के लिए बनेगा एफिडेविट, कहीं भी नोटरी से आप बनवा सकते हैं। और अगर रिजल्ट नहीं आया क्वालिफाइंग का तो तीस नौ तक आपको जमा कर देना है। और जो डेट दी है उन्हीं में आपको ये फॉर्मेलिटीज पूरी करनी है। तो अब हम कट ऑफ पे आ जाते हैं। तो देखते हैं पहले M T T M, general thirty nine, Muslim thirty seven, Muslim O B C S T thirty six point two five, Muslim women twenty seven. इसमें देखते हैं कितनी सीट्स हुई। तो ये देखेंगे जनरल में पाँच जिनका अपग्रेड हो गया पी जी टी टी एम से M T T M, then Muslim में तीन, मुस्लिम O B C S T में एक और मुस्लिम वेमेन में एक। तो ये सब अपग्रेड हो गए हैं P G T T M से MTTM में, और एक ये मुस्लिम वेमेन डायरेक्ट वेटिंग में से नाम आ गया है। अब देखते हैं P G T T M general thirty two point two five, Muslim twenty nine point five, Muslim O B C S T twenty eight, Muslim women twenty four. और इसमें देखेंगे जनरल में ट्वेल्व सीट्स वेकेंट हुई, मुस्लिम में एट, मुस्लिम ओबीसी एसटी में एक और मुस्लिम वेमेन में एक। तो ये MTTM का था। इसके बाद आते हैं fourteen M A H R M human resource management. तो इनका भी डेट वही है सिक्सटीन टू एटीन और वही सारे डॉक्यूमेंट्स है। और यहाँ पर हम देखेंगे कट ऑफ तो general forty eight point two five, Muslim women forty nine point five, Muslim OBC S T forty six, P W D twenty four point two five. तो तीन सीट्स जनरल में वेकेंट हुई, एक मुस्लिम वुमेन, एक मुस्लिम ओबीसी एसटी, एक PWD. Then M thirteen M A social work, तो इनको भी डेट वही है सिक्सटीन टू एटीन, वही सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। और कट ऑफ है जनरल की fifty seven point five, Muslim fifty seven point five, P W D twenty seven point seven five.
तो आठ सीट जनरल में वेकेंट हुई, एक मुस्लिम कैटेगरी में, एक PWD PD. And last है M fifty six M B executive, इनकी डेट भी वही है सिक्सटीन टू एटीन। इनको भी वही सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, साथ में एक एडिशनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए होता है। Applicant must have three year experience at executive level in government and private sector including public limited, private limited. मतलब थ्री ईयर का आपका ग्रेजुएशन के बाद वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो यहाँ कट ऑफ चल रही है जनरल 67.5, मुस्लिम 62.5, मुस्लिम ओबीसी एसटी 36.25। तो जनरल में एट सीट वेकेंट हुई, मुस्लिम में फोर सीट्स और मुस्लिम ओबीसी एसटी में वन सीट। तो ये सारे वो कोर्सेज हैं जिनकी एक पहले लिस्ट आ चुकी थी मेन सेलेक्टेड लिस्ट, और एक ये वेटिंग में से जो सेलेक्ट हुए हैं पहली, तो हम उसको SECOND LIST कह रहे हैं। और एक जो इन्फॉर्मेशन जामिया ने दी थी वो दी है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की। तो इन इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए तीस अगस्त तक उनको फॉर्मेलिटीज़ फाइनल करनी है, एडमिशन लेटर उनके ईमेल पे दे दिया जाएगा और ये डॉक्यूमेंट्स उनको ओरिजिनल चाहिए, marksheet of qualifying, proof of age, copy of valid passport, copy of valid visa, certificate from MBBS doctor और government hospital certifying blood group, और इंटरवेनिंग कोई गैप पीरियड है तो उसके लिए एक एफिडेविट बना हुआ, और रैगिंग में आप इंडल्ज नहीं होंगे इसका एक एफिडेविट। तो फीस स्ट्रक्चर जो दे रखा है तो हम देख सकते हैं यहाँ हमारे कोर्स से रिलेटेड है फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़, तो उसमें जो फीस दे रखी है वो US dollar thirty six hundred per annum, per year fees thirty six hundred US dollar. MBA के कोर्सेज में और MBA health care and hospital की भी सेम फीस है thirty six hundred US dollar. और यहाँ पर लिस्ट इंजीनियरिंग की है, साथ में ये फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़, तो दो स्टूडेंट इसमें कंफर्म हो गए और एक का फाइनल रिजल्ट देना है, तीन स्टूडेंट की लिस्ट आई है इसमें। तो ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के। तो students thank you for watching. और जो आप अगर कोई क्वेश्चन है तो गिवन जो हमारा नंबर है थंबनेल में दे रखा है उस पर आप कॉल कर सकते हैं या फिर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching.